हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 8 के मैथमेटिक्स का Chapter नंबर 9, जिसका नाम है Discount and Commission. इस चैप्टर को स्टार्ट करने के पहले मैं आपको बता दूं कि हम लोगों ने 8th standard में क्या-क्या खत्म कर लिया है। 8th standard के पार्ट 1 में टोटल 9 चैप्टर्स है। वो 9 चैप्टर्स में से मैंने पहले 8 चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। अगर आपको वो चैप्टर्स के प्रैक्टिस सेट के सोल्यूशंस देखने हैं तो यहाँ पे राइट साइड में कॉर्नर में प्लेलिस्ट का लिंक आएगा, जिसमें आपको लाइन वाइज 8 चैप्टर्स के सारे प्रैक्टिस सेट के सारे क्वेश्चंस के सोल्यूशंस मिल जाएंगे। अगर आपको पार्ट 2 में से कोई चैप्टर है तो मैंने पार्ट 2 तो पूरा अपलोड कर दिया है, all chapters and miscellaneous exercise 2 पूरा अपलोडेड है। तो अभी हमारा सिर्फ 9th chapter बचा है एंड मिसलेनियस एक्सरसाइज 1। 9th chapter का फर्स्ट Practice Set 9.1 आज हम शुरू करेंगे एंड धीरे धीरे ये चैप्टर खत्म करने के बाद हमारा पार्ट 1 पूरा खत्म हो जाएगा। चलो शुरू करते हैं। ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है because ये चैप्टर के जो एप्लीकेशंस है वो आपके रियल लाइफ में आप ऑलरेडी कर रहे हो या फिर आपके पेरेंट्स ये यूज़ कर रहे हैं लेकिन आपको पता नहीं है, उनको भी पता नहीं कि ये कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो आप कैलकुलेट करके उनको हेल्प कर सकते हो। जैसे कि अगर आप ऑनलाइन जाते हैं और कुछ खरीदने की कोशिश करते हैं तो आपको ऐसे प्राइस दिया जाता है। यहाँ पे देखो एक लिखा है एमआरपी, ये वर्ड्स का मतलब हम बाद में समझेंगे। 3000 रुपीज़ लिखा है लेकिन उसके ऊपर ऐसे एक लाइन मार के कैंसिल किया है एंड प्राइस क्या दिया है 1000। मतलब क्या बता रहा है कि ये बैग का एक्चुअल प्राइस 3000 है। ऐसा नहीं कि गलती से लिख दिया इसलिए उसने कैंसिल कर दिया जैसे आप आपके नोटबुक में करते हो। वो आपको बताना चाह रहा है कि इसका एक्चुअल प्राइस 3000 है लेकिन वो आपको सिर्फ 1000 रुपीज में बेच रहे हैं। ठीक है, तो आप लोगों को कितने पैसे बचेंगे? 3000 रुपए का बैग आपको अगर 1000 रुपए में मिल रहा है तो आपके 2000 रुपए बचेंगे ना। इसलिए देखो उन्होंने लिखा है you save 2000 rupees और उसके बाजू में एक परसेंटेज दिया हुआ है। ये परसेंटेज क्यों देते हैं? परसेंटेज से पता चलता है कि कितने परसेंट की सेविंग हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे 2000 रुपए की सेविंग हो रही है जो 67% होता है। ये सब कुछ मैं आपको कैलकुलेट करना सिखाऊंगा, लेकिन आपको समझ में आया क्या क्या लिखा था यहाँ पे? पहले लिखा था कि ये 3000 रुपए का बैग है लेकिन 3000 रुपए पे लाइन डाल के कैंसिल किया और बोला आपको 1000 रुपए में मिलेगा। ठीक है, तो ये सब चीजें हम ये चैप्टर में सीखेंगे कि इसमें जो हर एक नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है वो कैसे कैलकुलेट किया गया है। और ये बैग देख के और ऐसी प्राइस देख के लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और जो सेलर्स होते हैं वो लोगों को उल्लू भी बनाते हैं। ये 3000 की जगह पैसे लिख देंगे 10,000 और 10,000 का कैंसिल करके लिखेंगे 1000, तो लोगों को लगता है अरे बाप रे 10,000 की चीज सिर्फ 1000 रुपए में दे रहे हैं, ये तो बहुत ही सही Discount है, हमको ले लेना चाहिए। तो ये जो प्राइस कम हुई ना, इसको बोलते हैं Discount. ठीक है, आपने सुना होगा ना कि 50% Discount, 60% Discount. तो यहाँ पे देखो परसेंटेज में लिखा हुआ है कि कितना Discount है, और अगर परसेंटेज में नहीं देखना है तो पैसों में भी लिखा है कि 2000 रुपये कम ले रहे हैं, मतलब 2000 का Discount है। टेंशन मत लो, हर एक वर्ड का मैं मीनिंग समझाऊंगा, आप लोग ये देख के तुरंत समझ जाएंगे कि कौन से प्राइस को क्या बोलते हैं।
यहाँ पे ये वर्ड लिखा हुआ है एमआरपी। एमआरपी का मतलब होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस, ठीक है। ये थोड़ा टैक्स का फंडा है, अभी आप छोड़ दो। एमआरपी को मैं कैंसिल कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे उसने क्या लिखा है, तीन हज़ार रुपये लिखे हैं और बोला है तीन हज़ार रुपये कैंसिल किया है कि ये तीन हज़ार रुपये का मैं नहीं बेच रहा। तो जो प्राइस उसने पहले लिखा है उसको बोलते हैं Marked Price. मतलब आप ये प्रोडक्ट घर पे मंगाएंगे तो इसके ऊपर जो लेबल आएगा ना, उसमें इसका प्राइस क्या लिखा होगा, प्राइस लिखा होगा थ्री थाउजेंड। लेबल पे मार्क किया हुआ है ना, मार्क किया हुआ मतलब लिखना, तो तीन हज़ार रुपये का प्राइस मार्क किया हुआ है, इसलिए उसको बोलते हैं Marked Price. ओके, बट ये आपको कितने में बेच रहा है, यहाँ पे लिखा है ना प्राइस, ये आपको वन थाउजेंड रुपीज़ में बेच रहा है। तो ये जो वन थाउजेंड रुपीज़ है ना, इसको बोलते हैं selling price, because he is selling it to you, right. वो आपको बेच रहा है, कौन से प्राइस पे बेच रहा है, ये वाले प्राइस पे, तो इसको बोलते हैं बेचने वाला प्राइस, मतलब Selling Price. बट उसने बोला तो तीन हज़ार था एंड हज़ार में बेच रहा है, तो इतना कम क्यों किया? क्योंकि वो बोल रहा है कि मैं आपको दो हज़ार रुपये कम में बेच रहा हूँ। बोल रहा है ना you save, आपने दो हज़ार रुपये बचाए, तो आपने जो ये दो हज़ार रुपये बचाए ना, ये क्या है, ये जो है आपका Discount है। क्या है, Discount. और यहाँ पे सेम लाइन में सिक्सटी सेवन परसेंट भी लिखा हुआ है, तो ये percentage discount है। ये जो दो हज़ार रुपये था ये Discount था रुपीज़ में, और ये सिक्सटी सेवन रुपीज़ जो है ये है percentage discount. आपने एडवर्टाइजमेंट देखा होगा कहीं पे कि अभी हमारे यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट Discount चल रहा है, फिफ्टी परसेंट Discount चल रहा है, वन पे वन फ्री चल रहा है, है ना, buy one get one free. ये सब क्या है, ये सब Discount ही है। अलग-अलग तरीके से ये सब चीज़ें आपको समझाई जाती है, ठीक है। पहले अच्छे से देखो, जो प्राइस प्रोडक्ट पे लिखा होता है, प्रोडक्ट के ऊपर लेबल पे मार्क किया होता है, उसको बोलते हैं Marked Price. जो प्राइस पे वो एक्चुअली आपको बेचता है, आप कोई भी दुकान पे जाओगे तो हो सकता है ये बैग पे पांच हजार रुपए लिखा हो, लेकिन वो आपको हजार रुपए में बेच रहा है, तो जो प्राइस में आपको वो बेच रहा है उसको बोलते हैं Selling Price, ठीक है। जितना लिखा था, तीन हजार लिखा था लेकिन बेचा हजार में, कितना डिफरेंस है, दो हजार रुपए का डिफरेंस है ना। ये दो हजार रुपए जो है वो है Discount. और Discount को परसेंटेज टर्म्स में जब लिखते हैं ना, कैसे लिखेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जब भी परसेंटेज टर्म में लिखते हैं तो उसको बोलते हैं Discount परसेंट या परसेंट Discount, ठीक है। जो फिफ्टी परसेंट ऑफ लिखा होता है ना एडवर्टाइजमेंट में, फिफ्टी परसेंट ऑफ, ये फिफ्टी परसेंट क्या है, ये Discount का परसेंटेज है, ठीक है। चलो तो हम लोग देखते हैं कि ये जो प्राइस है ना, जो प्राइस में आपको बेच रहा है वो कहां से आया। जो भी Marked Price था थ्री थाउजेंड, उसमें से क्या माइनस किया, ये जो Discount है ना दो हज़ार रुपये का, वो माइनस किया। Three thousand minus two thousand क्या होगा, वन थाउजेंड। तो ये आपको क्या मिला, वन थाउजेंड Selling Price. तो इसको कैसे लिख सकते हैं, ये वन थाउजेंड को मैं ऊपर लिख सकता हूँ, इक्वल टू वन थाउजेंड है ना, तो वन थाउजेंड इक्वल टू यहाँ पे लिख दिया, ये वाला इरेज कर दिया। अब मुझे बताओ ये वन थाउजेंड क्या है, ये वन थाउजेंड में आपको बेच रहा है तो वो है selling price is equal to, ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ क्या है, थ्री थाउजेंड रुपीज़ प्रोडक्ट पे लिखा हुआ है, मार्क किया हुआ है उसके ऊपर, तो वो हो गया आपका Marked Price. एंड उसके बाद ये टू थाउजेंड रुपीज़ क्या है, वो आपको Discount दे रहा है ना, आपके पैसे बचते हैं, Discount मतलब आपका पैसा बचेगा, तो दो हज़ार रुपये बचा रहा है ना, तो दो हज़ार क्या हुआ, Discount, तो यहाँ पे लिख दिया माइनस Discount. तो ये है अपना फॉर्मूला। अगर आपको Selling Price निकालना है तो Selling Price क्या आएगा, जो भी Marked Price दिया है उसमें से Discount माइनस कर देंगे तो आपको Selling Price मिलेगा। ठीक है, let's say मैंने आपको यहाँ पे ये प्राइस दिया था, देखो ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ क्या है, ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपका Marked Price है और ये टू थाउजेंड रुपीज़ Discount है। थ्री थाउजेंड रुपीज़ में से टू थाउजेंड माइनस करो तो आपको क्या मिलेगा, वन थाउजेंड, वो क्या है, Selling Price. फॉर्मूला समझ में आया? तो अगर आपको Marked Price में से Selling Price निकालना हो तो Marked Price में से Discount माइनस कर देने का, तो Selling Price मिल जाएगा। तो हम लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा selling price is equal to marked price minus discount. यही फॉर्मूले को यहाँ वहाँ करोगे ना तो आपको अलग अलग चीज़ की वैल्यू मिलेगी। Let's say आपको Discount फाइंड करना है तो क्या करना पड़ेगा, Discount फाइंड करना है तो आप लोग सेम फॉर्मूला ऐसे लिखोगे, ये Discount वाला जो वैल्यू है वो इक्वल टू के इस तरफ शिफ्ट कर दोगे और Selling Price को इस तरफ शिफ्ट कर दोगे। यहाँ पे Discount देखो माइनस है, अगर वो इक्वल टू क्रॉस करेगा तो क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा ना। तो मैं Selling Price यहाँ पे अगर प्लस है तो ये वहाँ पे जाके माइनस बन जाएगा। तो हम क्या करेंगे, देखो Selling Price को इधर डालेंगे, Discount को यहाँ डालेंगे। Discount यहाँ पे माइनस था तो इधर क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा। ठीक है, Selling Price यहाँ पे नॉर्मल प्लस था, उसको इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो वो क्या बन जाएगा बेचारा, वो बन जाएगा माइनस। ठीक है, यहाँ पे देखो प्लस था, उसको वहाँ पे शिफ्ट किया तो माइनस हो जाएगा। ओके, और Discount यहाँ पे माइनस था, उसको इक्वल टू के उस तरफ शिफ्ट करोगे तो वो प्लस हो जाएगा। प्लस लिखने की जरूरत नहीं होती, इसलिए मैं प्लस यहाँ पे हटा रहा हूँ। तो क्या फॉर्मूला आया, discount is equal to marked price minus selling price. जो भी प्राइस प्रोडक्ट के ऊपर लिखा हुआ है और जितने में उसने आपको बेचा उसको माइनस करोगे तो आपको Discount मिलेगा। ओके, तो ये फॉर्मूला एकदम से याद कर लो ताकि जब भी क्वेश्चन आए इजी वाला, ये फॉर्मूला यूज करके आप उसका आंसर निकाल सकें। चलो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन।
तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है if marked price is equal to rupees 1700, तो मैंने लिख दिया your marked price is rupees 1700 and selling price is rupees 1540। 1540 का Selling Price दिया। प्रोडक्ट के ऊपर 1700 रुपए लिखे हुए हैं, 1700, लेकिन ही selling it to you कितने में बेच रहा है, 1540 में। तो थोड़ा कम में बेच रहा है ना, 1700 लिखा है लेकिन वो 1700 ले नहीं रहा, तो क्या दे रहा है आपको, वो Discount दे रहा है। तो वो बोल रहा है Discount फाइंड करोगे कितना दिया। हम लोगों ने अब भी फॉर्मूला समझा था, क्या है formula, we know that, we know that आपको नहीं लिखना है, आपकी टीचर नहीं लिखती है तो मत लिखो, आप ये हटा सकते हो, आप सीधा फॉर्मूला लिख सकते हो, discount is equal to marked price minus selling price. बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। Marked Price कितना है, रुपीज 1700 माइनस Selling Price कितना है, रुपीज 1540। कितना आएगा, इसको माइनस करेंगे तो आपको आएगा रुपीज 160। कैसे आया देखो, 1700 माइनस 1540, 0 माइनस 0 0, यहाँ पे बोरो करना पड़ेगा, 10 माइनस 4 6, 6 माइनस 5 1, 1 माइनस 1 0, 0 1 6 0 मतलब 160। तो इसका आंसर हमको आ गया 160। यही पूछा था, फाइंड द Discount, हम लोगों ने Discount फाइंड कर लिया, तो फाइनल आंसर कैसे लिखोगे, ऐसे आ जाएगा final answer, the discount is rupees 160। ठीक है, Marked Price दिया था, Selling Price दिया था, तो हम लोगों ने लिख दिया, ये दिया हुआ है, और ये फॉर्मूला तो हमको पता है। मैं तो हमेशा we know that लिखता हूँ, आपको नहीं लिखना है तो कुछ मत लिखो, या फिर नाउ लिख सकते हो कि ये तो एग्जिस्ट करता है, ये फॉर्मूला कोई भी क्वेश्चन में वैलिड होगा, उसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो। Marked Price है 1700 एंड Selling Price है 1540, सब्स्टिट्यूट करके सॉल्व किया तो Discount आया रुपीज 160। आया समझ में? मतलब आपको क्या, दुकानदार जो है ना, शॉपकीपर, वो 1700 रुपए की चीज 1540 में बेच रहा है, तो उसने कितने कम में बेची, 160 रुपीज। ओके, video pause करके एक बार देख लो, ये समझ लो पहली बार ये फॉर्मूला यूज किया है, बार बार यूज करना है आगे जाके। नेक्स्ट करते हैं, अब हम समझते हैं कि percentage discount क्या होता है। ठीक है, एक एग्जांपल लेते हैं। लेट्स से 10% Discount मिल रहा है। 10% Discount का मतलब क्या है? देखो, परसेंटेज हमेशा 100 में से होता है, तो अगर मैं बोलूं 10% Discount है, तो अगर कोई चीज़ रुपीज़ 100 की है तो अगर उस पर आपने 10% Discount दिया तो आप कितने में बेच रहे हो, 100 में से 10 निकाल दो, 10% Discount. 100 बहुत ही ईजी नंबर है, सीधा परसेंटेज माइनस कर सकते हैं। तो 100 में से अगर 10% Discount दे रहा है तो आपको पड़ेगी वो 90 रुपीज़ में। कितना परसेंट Discount? 10% Discount.
ठीक है, लेट्स से सेम चीज़ रुपीज़ हंड्रेड की है और आपको मिल रहा है ट्वेंटी परसेंट Discount, तो आप क्या करेंगे, हंड्रेड में से ट्वेंटी माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, रुपीज़ एट्टी। यहाँ पे देखिए नाइन्टी में से ट्वेंटी माइनस मत करना, ट्वेंटी परसेंट Discount किसके ऊपर है, हंड्रेड के ऊपर ना, तो जब भी हंड्रेड होगा ना तो आप सीधा माइनस कर सकते हो। लेकिन अगर मैं आपको ऐसा दूं रुपीज़ वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी पे ट्वेंटी परसेंट Discount, तो आप अगर ऐसा लिखते हैं वन ट्वेंटी में से ट्वेंटी निकाला आ गया हंड्रेड, ये सही होगा कि गलत? ये होगा गलत। ठीक है, ये सीधा जो हम माइनस करते हैं ना वन ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी सीधा हंड्रेड आया, ये सिर्फ तभी चलता है जब यहाँ पे हंड्रेड हो, ये बाकी कोई और नंबर के साथ नहीं चलता, क्योंकि परसेंटेज हम हमेशा हंड्रेड में से निकालते हैं ना, पढ़ा है ना आपने पहले, इसलिए अगर हंड्रेड में से परसेंटेज निकालना हो तो सीधा निकल जाएगा, लेकिन अगर कोई और नंबर में से परसेंटेज निकालना हो, जैसे वन ट्वेंटी में से डायरेक्टली ट्वेंटी परसेंट नहीं निकाल सकते आप, ठीक है, आपको कैलकुलेशंस करने पड़ेंगे। इसलिए हम लोग ये हंड्रेड का प्रॉपर्टी यूज करेंगे टू फाइंड आउट बाकी नंबर्स में से कैसे परसेंटेज निकाला जाए। आया समझ में? हंड्रेड का बहुत ही सिंपल है। अगर मैं हंड्रेड का सपोज ऐसा देता हूँ, हंड्रेड है और उसमें से मैंने बोला कि फोर्टी परसेंट Discount है, तो क्या आएगा answer, hundred minus forty which is rupees sixty, तो ये राइट है। अगर रुपीज़ हंड्रेड है और मैं बोल रहा हूँ फिफ्टी परसेंट Discount दिया, तो हंड्रेड में से फिफ्टी निकालो, क्या बचेगा, हंड्रेड माइनस फिफ्टी रुपीज़ फिफ्टी, तो ये भी करेक्ट है। ओके, लेकिन अगर कोई और नंबर दिया उसमें से सीधा परसेंटेज निकालना है तो आप माइनस नहीं कर सकते, जैसे वन ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी हंड्रेड नहीं हो जाएगा। आया समझ में? तो ये हम लोग यूज करेंगे कैसे, देखो, तो ये इंप्लीमेंट करने के लिए हम लोग सॉल्ड एग्जाम्पल्स का फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। The marked price of a book is rupees three sixty. Marked price मतलब आप जब भी दुकान में जाते हैं, जो प्रोडक्ट होता है, जो भी चीज़ होती है, उसके ऊपर जो प्राइस लिखा होता है टैग के ऊपर, वो होता है Marked Price. कितना है वो? रुपीज़ थ्री सिक्सटी। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया rupees three sixty and the shopkeeper sold it for rupees three hundred and six. लेकिन उसने आपको सिर्फ थ्री हंड्रेड एंड सिक्स रुपीज़ में वो बेच दिया, सेल कर दिया। तो Selling Price क्या हो गया? Selling Price हो गया रुपीज़ थ्री हंड्रेड एंड सिक्स। उसने बोला है how much percent discount did the shopkeeper give. Percent discount पूछा है, ये तो हम लोग को नहीं आता, लेकिन हमको Discount निकालना आता है। Discount का फॉर्मूला क्या है? Discount का फॉर्मूला है marked price minus selling price. क्या आ जाएगा यहाँ पे? Marked Price है rupees three hundred and sixty minus selling price है rupees three hundred and six, minus करके आपको आ जाएगा रुपीज़ फिफ्टी फोर। ओके, अब मुझे बताओ ये Discount दिया हुआ है, आपको क्या फाइंड करना है? परसेंट Discount. ठीक है, परसेंट Discount कैसे फाइंड करेंगे? परसेंट Discount हम लोग Discount यूज करके फाइंड करेंगे। अगर मैं बोलूं यहाँ पे क्या मिला हमको, फिफ्टी रु-, फिफ्टी फोर रुपीज Discount मिला, कितने के Marked Price के ऊपर? Marked Price ऑफ रुपीज थ्री सिक्सटी। तो मैं बोल सकता हूँ on a marked price of rupees three sixty the discount is rupees fifty four, ये हम लोग को मिला। अब ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, let on a marked price of rupees hundred the discount be rupees X. ये क्यों कर रहे हैं हम? ये सब हम कर रहे हैं परसेंट Discount फाइंड करने के लिए। अब ये जो दो लाइन है ना, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। क्यों कॉम्प्लिकेटेड है? क्योंकि ये हवा में से निकाली है, क्वेश्चन में तो था नहीं, बोला नहीं था, उसने पूछा था परसेंट Discount निकालो। तो ये चीज़ तो हमने कैलकुलेट कर ली कि थ्री सिक्सटी रुपीज़ की Marked Price के ऊपर Discount कितना है, फिफ्टी फोर रुपीज़। अच्छा, Discount हमेशा Marked Price के ऊपर होता है, ठीक है, Selling Price के ऊपर Discount नहीं होता। Selling Price कहाँ से आता है? Selling Price Discount को निकाल के आता है, मतलब Marked Price में से Discount निकाल देंगे उसके बाद Selling Price मिलता है। इसलिए कभी भी जिंदगी में ऐसे कैलकुलेट मत करना कि Discount आपने Selling Price पे कैलकुलेट किया। ओके, Discount हमेशा Marked Price के ऊपर ही कैलकुलेट करते हैं, उसके ऊपर कैलकुलेट करते हैं, फिर जो भी आया उसको माइनस करते हैं। थ्री सिक्सटी में से फिफ्टी फोर माइनस किया तो क्या मिलेगा, थ्री हंड्रेड एंड सिक्स, उसके बाद Selling Price आता है। ठीक है, अब मुझे परसेंटेज फाइंड करना है तो मुझे हंड्रेड इन्वॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि परसेंटेज तो हंड्रेड में से होता है। इसीलिए मैंने ये लिया है यहाँ पे कि let on a market price of rupees hundred the discount be rupees X, कि अगर सौ रुपए की मार्केट प्राइस है या Marked Price है तो Discount उस पर रुपीज एक्स होगा, क्योंकि हमको नहीं पता। ठीक है, अभी इनका जो रेशियो है ना वो सेम होगा। क्यों? क्योंकि हम लोग percentage discount निकाल रहे हैं ना यहाँ पे। ये Discount रुपीज फिफ्टी फोर है, ये Marked Price रुपीज थ्री सिक्सटी है। Discount फिफ्टी फोर और थ्री सिक्सटी का ratio will be same as X upon hundred का रेशियो, क्योंकि सेम चीज कैलकुलेट कर रहे हैं ना, सेम Discount कैलकुलेट कर रहे हैं। ये सिर्फ हमने परसेंटेज कैलकुलेट करने के लिए निकाला। तो मैं क्या लिख सकता हूं यहाँ पे, therefore fifty four upon three sixty is equal to X upon hundred. तो यहाँ पे मुझे x का वैल्यू निकालना है तो ये हंड्रेड को यहाँ से भगाना पड़ेगा, हंड्रेड यहाँ डिवाइड हो रहा है तो वहां जाके मल्टीप्लाई होगा, तो क्या मिलेगा next step, therefore fifty four upon three hundred and sixty multiplied by hundred will be equal to x. यहाँ पे सिर्फ x बचेगा, ये जो 100 था उसको वहाँ भेजा, मल्टीप्लाई हो गया। अब यहाँ पे जो भी है ऊपर नीचे में कुछ कट हो रहा है क्या? देखो यहाँ पे 0 और 0 कट हो सकता है ना, तो मैंने यहाँ पे ये 0 के साथ ये 0 कट कर दिया। फिर और कुछ कट हो रहा है, 54 और 36 दोनों 18 के टेबल में आते हैं, तो 18 टू ज़ार 36, 18 थ्री ज़ार 54। अब 2 और 10 भी एक टेबल में जाते हैं, तो मैं बोल सकता हूँ 2 वन ज़ार 2, 2 फाइव ज़ार 10, नीचे सिर्फ 1 बचा, एंड 3 फाइव ज़ार क्या है 15, तो मुझे मिला therefore 15 is equal to x. ठीक है, अब ये x क्या था, 100 रुपीज़ पे जो Discount था वो x था ना, तो मैं सीधा जो भी x था, क्योंकि 100 रुपीज़ पे जो भी आता है वो सीधा परसेंटेज होता है, तो मैं बोल सकता हूँ कि Discount अगर 15 है 100 रुपीज़ पे, मतलब Discount कितना परसेंट है, 15% Discount. ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, मैंने आपको इसके पहले वाले में बताया था ना कि 100 के ऊपर आप डायरेक्टली परसेंटेज ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते हो, क्योंकि परसेंटेज 100 में से ही होता है। तो 100 के ऊपर जो भी Discount आया ना एक्स, वो स्ट्रेट अवे आप बोल सकते हो उतना ही परसेंट है, क्योंकि 100 का 15% कितना होगा, 100 का 15% 15 ही होगा। तो अगर x का वैल्यू यहाँ पे 15 आया तो मैं बोल सकता हूँ कि Discount परसेंट कितना है, therefore the discount is 15%। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, देखो बच्चों यहाँ तक बहुत ही ईजी था, ठीक है, यहाँ तक बहुत ईजी था। उसके बाद उसने बोला how much percent discount did the shopkeeper give. अब Discount हमेशा Marked Price के ऊपर होता है, इसलिए मैंने Discount के ऊपर Marked Price लिया, ठीक है, Discount अपॉन Marked Price लिया, राइट। लेकिन परसेंटेज कितने में से होता है, मुझे परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज हमेशा 100 में से होता है, तो मैंने यहाँ पे 100 लिख दिया। अब ये Discount मुझे पता है, Discount परसेंट नहीं पता ना, पर Discount परसेंट तो 100 में से ही आएगा ना, ये Discount Marked Price में से आएगा, Discount परसेंट हमेशा 100 में से आएगा। तो Discount अपॉन Marked Price पता है, लेकिन Discount परसेंट अपॉन 100 नहीं पता, तो ये एक्स ले लिया, ठीक है। और लिखते कैसे हैं, let on a mark price of rupees 100 the discount be rupees x. Value substitute किया, Discount का वैल्यू क्या है 54 रुपीज़, Marked Price का वैल्यू है 360 रुपीज़, एक्स अपॉन 100 ऐसा का ऐसा, एक्स को इधर रखा, 100 को वहां भेजा, सॉल्व किया तो एक्स का वैल्यू आया 15। एक्स क्या था, 100 रुपीज़ के ऊपर Discount, जो भी 100 रुपीज़ के ऊपर Discount होता है ना वो सीधा परसेंटेज में लिख सकते हो, बिकॉज वो 100 में से है। तो अगर 100 रुपीज़ के Marked Price पे एक्स कितना है 15, तो मैं सीधा बोल सकता हूँ Discount इज 15%। ओके, तो ऐसे आपको ये सॉल्ड एग्जाम्पल करना है।
जो लिखने का तरीका है ना, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो आपको हमेशा याद रखना है, आप हमेशा ये लाइन लिखेंगे, let on the marked price of rupees hundred the discount be rupees X. ये यूज करके आप हमेशा Discount निकालेंगे। ओके, मैं फिफ्थ क्वेश्चन करा रहा हूँ, बीच में कुछ क्वेश्चन है मैंने अभी छोड़े हैं, वो मैं आपको आगे सिखाऊंगा, लेकिन अभी जो हम लोगों ने सीखा ना वो इंप्लीमेंट करना है तो डायरेक्टली फिफ्थ क्वेश्चन करना पड़ेगा। तो पहले वो सॉल्व करते हैं। तो marked price of a mixer is 2300 rupees, marked price दिया हुआ है। A customer purchased it for rupees 1955। Customer purchased it मतलब कस्टमर ने दुकान वाले को 1955 दिया, मतलब 1955 Selling Price हो गया। Marked Price मतलब mixer के ऊपर 2300 लिखा हुआ था, लेकिन कस्टमर ने 1955 दिया, मतलब ये Selling Price है। Find percentage of discount offered to the customer. Same percentage of discount का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है पहले वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिख लिया Marked Price कितना है 2300 रुपीज़ और कस्टमर परचेज्ड मतलब Selling Price कितना है 1955। कस्टमर ने ये पैसे दिए दुकान वाले को, ठीक है। Discount क्या आता है, mark price minus selling price. देखो उसने पूछा परसेंटेज ऑफ Discount है, लेकिन पहले Discount निकालना पड़ेगा। Discount कितना है, mark price minus selling price, value substitute करो। Marked Price है रुपीज़ 2300, Selling Price है रुपीज़ 1955। कितना आता है सॉल्व करके यहाँ पे देखो, 2300 माइनस 1955, बोरो करना पड़ेगा, ये 3 बनेगा 2, ये 10 बनेगा 9, ये 10 बनेगा 10 माइनस 5 5, 9 माइनस 5 4, और ये भी 2 माइनस 9 नहीं होगा तो ये बन जाएगा 2 1 और ये बन जाएगा 12, 12 माइनस 9 हो जाएगा 3 और 1 माइनस 1 तो 0 आने वाला है, तो बचा 345। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, 2300 माइनस 1955 इज 345। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया रुपीज़ 345। ये मुझे मिला है Discount, ये उसने पूछा नहीं है, वो पूछ रहा है परसेंटेज ऑफ Discount. तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लोग 100 को ज़बरदस्ती घुसाएंगे, इधर है नहीं 100, लेकिन 100 को घुसाना पड़ेगा क्योंकि वो पूछ रहा है परसेंटेज। हमको पता है कि mark price of 2300 rupees के ऊपर Discount कितना है, 345 है ना, लेकिन हमको परसेंटेज चाहिए। परसेंटेज कितने में से आता है, 100 में से। तो हम लोग Marked Price 100 लेंगे और उस पर Discount कितना होगा हमको नहीं पता, एक्स, जो भी एक्स आएगा वो परसेंटेज होगा। तो इसको कैसे लिखेंगे, ये हमने ज़बरदस्ती यहाँ पे 100 घुसाया, कैसे, on mark price of rupees 2300 the discount is rupees 345। ये तो जो ऊपर हमने सॉल्व किया वही लिखा। 100 कैसे घुसाएंगे, if the marked price is rupees 100 let the discount be rupees X. क्यों ऐसा लिया, क्योंकि मुझे Discount का परसेंटेज निकालना है, वो नहीं पता इसलिए उसको एक्स लिया। ये 100 में से Discount आएगा ना, तो जो भी एक्स का वैल्यू आया वो अपना Discount परसेंटेज होगा, क्योंकि 100 में से जो भी आता है वो सीधा परसेंटेज ही होता है। अब मैंने आपको रेशियो बताया था, क्या है रेशियो, रेशियो आएगा Discount अपॉन Marked Price का, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे मार्क्ड Price will be equal to, क्या है Discount के जगह पे देखो, यहाँ पे है x और यहाँ पे है 100। ये Marked Price है ना 100 और ये Discount है x, तो हम लोग लिखेंगे इक्वल टू x upon 100। लेकिन Discount कितना था? Discount था 345 रुपीज़, तो मैं बोलूँगा देयरफॉर 345 अपॉन, और Marked Price कितना है? Marked Price है 2300 रुपीज़, तो यहाँ लिखा 2300 इक्वल टू x upon 100। अभी आप लोगों को x का वैल्यू निकालना है। कैसे निकालेंगे? X को अकेला करेंगे, ये 100 यहाँ पे नीचे बीच में आ रहा है ना, तो उसको निकाल देंगे। कैसे निकालेंगे? ऐसे ही नहीं निकाल सकते, यहाँ पे उसको इक्वल टू के इस तरफ भेजना पड़ेगा। इक्वल टू क्रॉस करेगा तो पेनल्टी देगा, यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वहां जाके मल्टीप्लाई होगा, तो क्या मिलेगा? Therefore 345 upon 2300 multiplied by 100। Right side में क्या बचेगा? इक्वल टू एक्स। अब यहाँ पे कुछ कट हो रहा है क्या? देखो यहाँ पे ये और ये सीधा कट होगा ऊपर नीचे, तो मैं कट कर रहा हूँ 0 के साथ 0 कट, 0 के साथ 0 कट, ठीक है। 23 के टेबल में 345 जाता है क्या? चेक करो, 23 वन ज़ार 23 115, हाँ जाता है, क्योंकि 23 का टेबल अगर आपको आता है तो आपको सीधा पता चल जाएगा कि 23 वन ज़ार 23, यहाँ पे आएगा 23 वन ज़ार 23, 34 माइनस 23 हो जाएगा 11, 11 बचेगा 115, तो 23 फाइव ज़ार 115। आपको चेक करना है तो यहाँ पे देख लो, 23 मल्टीप्लाइड बाय 15 कितना आता है? 15 थ्री ज़ार 45, 4, 15 टू ज़ार 30, 30 प्लस 4 34। तो मैंने सीधा 23 वन ज़ार 23 15 ज़ार ऐसे कट कर दिया। बचा क्या खाली? 15 multiplied by 1 which is nothing but 15। तो मुझे क्या मिला? Therefore 15 equal to x. लेकिन x कितने में से था? x 100 में से था, तो मैं सीधा बोल सकता हूं देयरफॉर Discount percentage is 15। इसको फाइनल आंसर कैसे लिखेंगे? आप बोल सकते हैं 15% discount is given on the mixer. Okay, ये सीधा मैं 15 को 15% लिख रहा हूं because x हमेशा 100 में से दिया हुआ है, तो एक 100 में से तो सीधा परसेंटेज होता है। एक बार पूरा सोल्यूशन अच्छे से देखो, सेम सॉल्ड एग्जाम्पल्स जैसा ही है। सॉल्ड एग्जाम्पल में खाली नंबर्स अलग थे, बाकी हमने सब कुछ सेम किया था। यहाँ पे नंबर थोड़े बड़े हैं, वहाँ पे नंबर थोड़े छोटे थे। वीडियो पॉज करो और अच्छे से समझो एक बार फिफ्थ क्वेश्चन। इजी है, लेकिन ये जो लाइन हम लिख रहे हैं ना ये थोड़ा अलग है, इसलिए आपको थोड़ा ट्रिकी लगेगा, लेकिन after solving 2-3 questions this should become easy.
हम लोगों को Discount परसेंटेज निकालने बोला है ना, परसेंटेज निकालने बोला मतलब 100 में से कितना Discount है वो बोला है, क्योंकि परसेंटेज हमेशा 100 में से होता है। तो हमको पता है कि 2300 में कितना Discount था, 345, तो 100 में कितना Discount होगा वो Discount परसेंटेज होगा, तो वो है एक्स। ओके, क्योंकि हमको Discount परसेंटेज नहीं पता है, तो वो लिखने का तरीका ये है। फिर दोनों को इक्वेट करके आप परसेंटेज निकाल सकते हो। कॉपी कर लो जल्दी से नोटबुक में। आ गया समझ में? तो बच्चों आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज के लेक्चर में मैंने Practice Set 9.1 के Lecture 1 में आपको सिखाया क्या, आपको मैंने फॉर्मूला सिखाया, फिर फर्स्ट क्वेश्चन सिखाया एंड फिफ्थ क्वेश्चन सिखाया। ये जो बीच में क्वेश्चंस है ना, ये सब मैं सॉल्व करने वाला हूँ। Lecture 2 में हम लोग बाकी के क्वेश्चंस कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। आज का लेक्चर थोड़ा अलग है, आप कुछ नया सीख रहे हैं। Discount परसेंटेज आपने नहीं सीखा है, आपने परसेंटेज पहले सीखा हुआ है। जब आपने परसेंटेज सीखा था तब आपको याद होगा परसेंटेज हमेशा 100 में से होता है, वो यूज़ करके हम लोगों ने आज ये नए क्वेश्चन सॉल्व किए। video पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी Discount परसेंटेज अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही इसका Lecture 2 अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.